सब्तमों अध्यायः चंड और मुंड का वध मैं मातंग देवी का ध्यान करता हूँ वे रत्न में सिंगासन पर बैठ कर पढ़ते हुए तोते का मधुर शब्द सुन रही है उनके शरीर का वण श्याम है वे अपना एक पैर कमल पर रखे हुए है और मस्तक पर अर्धचंद्र धारन करती है तथा कलहार पुष्पूं की माला धारन किये बीना बजाती है उनके अंग में कसी हुई चोली शोभा पा रही है वे लाल रंग की साड़ी पहने हाथ में शंक में पात्र लिये हुए है उनके वदन पर मधु का हलका हलका प्रभाव जान पड़ता है और ललाट में बेंदी शोभा दे रही है रिशी कहते हैं तदंतर शुम्ब की आग्या पाकर वे चंड मुंड आदी दैत्य चतुरंगीनी सेना के साथ अस्त्रशस्त्रों से सुसजित हो चल दिये फिर गिरी राज हिमालय के सुवर्ण में उचे शिखर पर पहुँच कर उन्होंने सिंग पर बैठी देवी को देखा वे मंद मंद मुस्करा रही थी उन्हें देख कर दैति लोग ततपरता से पकड़ने का उद्योग करने लगे किसी ने धनुष्टान लिया किसी ने तलवार संभाली और कुछ लोग देवी के पास आकर खड़े हो गए तब अंबिका ने उन शत्रों के प्रती बड़ा क्रोध किया उस समय क्रोध के कारण उनका मुख काला पड़ गया ललाट में भौहें टेड़ी हो गई और वहां से तुरंत विक्राल मुखे काली प्रकट हुई जो तलवार और पाश लिये हुए थी वे विचित्र खड़वांग धारण किये और चीते के चर्म की साड़ी पहने नर मुंडों की माला से विभूशत थी उनके शरीर का मांग सूख कया था केवल हड्डियों का धाचा था जिससे वे अत्यंत भयंकर जान पड़ती थी उनका मुख बहुत विशाल था जीब लपलपाने के कारण वे और भी डरावनी प्रतीत होती थी उनकी आखें भीतर को धसी हुई और कुछ लाल थी वे अपने भयंकर गर्जना से संपूर्ण दिशाओं को गुणजा रही थी बड़े बड़े दैत्यों का वद करती हुई वे कालिका देवी बड़े वेग से दैत्यों की उस सेना पर तूट पड़ी और उन सब को भक्षन करने लगी वे पार्श्व रक्षकों, अंकुष्धारी महावतों, योध्धाओं और घंटा सहित कितने ही हाथियों को एक ही हाथ से पकड़ कर मुह में डाल लेती थी इसी प्रकार घोडे, रथ और सार्थी के साथ रथी सैनिकों को मुह में डाल कर वे उन्हें बड़े भयानक रूप से चबा डालती थी किसी के बाल पकड़ लेती, किसी का गला दबा देती, किसी को पैरों से कुचल डालती और किसी को छाती के धक्के से गिरा कर मार डालती थी वे असुरों के छोड़े हुए बड़े-बड़े अस्त्रशस्त्र मुह से पकड़ लेती और रोश में भर कर उनको दातों से पीस डालती थी काली ने बल्वान एवं दुरात्मा दैत्यों की वह सारी सेना रौंद डाली, खा डाली और कितनों को मार भगाया कोई तलवार के घाट उतारे गए, कोई खटवांग से पीटे गए और कितने ही असुर दातों के अग्रभाग से कुछले जाकर मृत्यों को प्राप्त हुए इस प्रकार देवी ने असुरों की उस सारी सेना को क्षण भर में मार गिराया यह देख चंड उन अत्यंत भयानक काली देवी की ओर दोड़ा तथा महादैत्य मुंड ने भी अत्यंत भयंकर बानों की वर्षा से तथा हजारों बार चलाए हुए चक्रों से उन भयानक नेत्रों वाली देवी को आच्छादित कर दिया वे अनेकों चक्र देवी के मुख में समाते हुए ऐसे जान पड़े मानों सूर्य के बहुतेरे मंडल बादलों के उदर में प्रवेश कर रहे हो तब भयंकर गर्जना करने वाली काली ने अत्यन्त रोश में भरकर विकट अटहास किया उस समय उनके विक्राल वदन के भीतर कठिंता से देखे जा सकने वाले दातों की प्रभा से वे अत्यन्त उजवल दिखाई देती थी देवी ने बहुत बड़ी तलवार हाथ में ले हंग का उच्चारण करके चंड पर धावा किया और उसके केश पकड़कर उसी तलवार से उसका मस्तक काड़ डाला चंड को मारा गया देखकर मुंड भी देवी की ओर दोड़ा तब देवी ने रोश में भरकर उसे भी तलवार से घायल करके धर्ती पर सुला दिया महा पराक्रमी चंड और मुंड को मारा गया देख मरने से बची हुई बाकी सेना भैसे व्याकुल हो चारो ओर भाग गई तदंतर काली ने चंड और मुंड का मस्तक हाथ में ले चंडिका के पास जाकर प्रचंड अठहास करते हुए कहा देवी मैंने चंड और मुंड नामक इन दो महा पशुओं को तुम्हे भेट किया है अब युद्ध यग्य में तुम्शुम्ब और निशुम्ब का स्वयम ही वद्ध करना रिशी कहते हैं वहां लाए हुए उन चंड मुंड नामक महा दैत्यों को देखकर कल्यान मैी चंडी ने काली से मधुरवानी में कहा देवी तुम चंड और मुंड को लेकर मेरे पास आई हो इसलिए संसार में चामुंडा के नाम से तुम्हारी ख्याती होगी इस प्रकार श्री मारकंडे पुराण में सार्वनिक मनवंतर की कथा के अंतरगत देवी महात्म में चंड मुंड वध नामक सात्वा अध्याय पूरा हुआ